हिंदू संस्कृती में भगवान गनेश की पूजा का बहुत बड़ा महत्व है। भगवान भोलेनात से मिले आशिरवाद की कारण ही उन्ही सबसे पहले पूजनिय माना गया है। भगवान गनेश को सभी विग्नों भाधाओं का विनाशक माना गया है। इसी कारण उनका नाम विग्न हरता पड़ा। हिंदू धर्म में कोई भी शुब कारे करते समय अन्य देवी देवताओं की पूजा से पहले भगवान गनेश की पूजा करने का नियम है। किसी भी नए पांचे तफल की प्राप्ति होती है। हलाकि आपको यह ध्यान में रखना होगा कि जो सतरह से अन्य सभी देवताओं के लिए कुछ पूजा नियम है। उसी तरह से भगवान गनेश की पूजा के लिए भी कुछ बुनियादी नियम निर्धारित है। खास तोर पर अगर आ अगर आपको भगवान का आशिर्वाद मिलने की वज़ए विपरीत प्रभाव मिल सकता है। अब चलिए जान लेते हैं भगवान गनेश की मूर्ती इस्थापित करने के सही नियम। आशिर्वाद नहीं मिलेगा। घर में रखने के लिए भगवान गनेश की मूर्ती या पेंटिंग की भी एक निश्चित संख्या होती है। जी हाँ, अगर आप इससे अधिक मूर्तियां रखते हैं तो आपको दुश्परणाम जेलने पड़ सकते हैं। इससे शुब की अशुब फल मिलता है। घर में अच्छी होने की बज़ए्चा बुरी हो जाती है और यह जानना बहुत सरूरी है कि घर में भगवान गनेश की कितनी मूर्तियां रखनी चाहिए। आईए जानते हैं कि भगवान गनेश की कितनी मुर्ती आपके घर में होने चाहिए और इसके क्या नियम होते हैं वास्तु टिप्स के अनुसार भगवान गनेश की मुर्ती लाएं जी हां लेकिन सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि किस नियमों से मुर्ती को घर लाना है। जब भी आप खर्या मंदिर में इस्थापित करने के लिए भगवान गनेश की मुर्ती लाएं तो उनकी सून का ध्यान रखें। पास्तु के अनुसार दाहिनी और सून वाले भगवान गनेश को सिद्धी विनायक कहा गया है। वहीं अगर उनकी सून बाई और होगी तो नाम वक्र तुंड होगा। अगर आप अपने घर में गनेश जी की मुर्ती स्थापित कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि मुर्ती वक्र तुंड गनेश की ही होनी चाहिए। और सून बाली गनपती की मुर्ती स्थापित करना सबसे अच्छा विकल्प है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें।